स्वागत और अभिनंदन। अपनी ओर लौटो, अपने आत्मा में डुबकी लगाओ। यही मेरा संदेश है, यही मेरा मूल संदेश है। इसके अलावा जो कुछ है वो तुम्हारे बाह्य जीवन को बेहतर बनाने के लिए कुछ उपाय हैं, क्योंकि जीवन दो तरफा है, दो तरफ काम कर रहा है, एक बाहर की ओर, एक अंदर की ओर। तो हम तुम बाहर के जीवन को सजाने संवारने में तो लगे हैं, लेकिन अंदर का जीवन खाली है। इसीलिए मैं इंग्लिश में कहता हूं, return to the self, immerse in the self. अपनी ओर लौटो, अपने में डूबो। ठीक है, ये फिलॉसफी है। अब चलते हैं हम लोग उस तरफ। कुछ स्त्री पुरुष कहते हैं कि गुरुदेव एक खाने का ऐसा तरीका बताओ, कुछ ऐसे खाद्य पदार्थ बताओ जिनको खाने से शरीर स्वस्थ और सुंदर और आकर्षक बने। कुछ लोगों को ताकतवर चीज़ें हजम नहीं होती हैं, पचती नहीं हैं, तो ऐसे लोगों के लिए मैं एक ऐसा दलिया लेकर के आया हूँ, ऐसा फार्मूला लेके आया हूँ जंगली बाबा का, जिससे आप बहुत बेहतर, बहुत बेहतर महसूस करेंगे। मेरी गारंटी है, क्योंकि मैं भी कभी-कभी इस्तेमाल करता हूँ। अब आप ये जान लो, इस दलिया से जो शक्तिवर्धक दलिया है, इसको खाने से क्या फायदे होंगे। सबसे पहले तो यह है कि तुम्हारी हड्डियां मजबूत बनेंगी, तुम्हारा जो श्वास फूलता है, सर्दी जुकाम खांसी रहता है, वो खत्म हो जाएगा, इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगा, तुम्हारी आंखें, तुम्हारा चेहरा, तुम्हारी त्वचा, स्किन, इन सब की चमक बढ़ेगी, इन सब का तेज बढ़ेगा, ओजस्वता बढ़ेगी। तुम्हारे गले की खिचखिच, हॉर्सनेस खत्म होगा। तुम्हारी खोपड़ी, तुम्हारे को अगर सिर में दर्द होता है, चक्कर आते हैं, इन सब में निश्चित ही फायदा होगा। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है, जिनके टीबी की शिकायत है, उनके लिए भी ये दलिया जो मैं बताने जा रहा हूं बड़ा इफेक्चुअल होगा। जिनको कुछ पचता नहीं है, जिनके लिए हजम नहीं होता, भूख नहीं लगती है, ताकत महसूस नहीं होती है, उन लोगों को ये वरदान है। और नीचे चलो, और नीचे चलने पर आपकी आंतों का ये बहुत अच्छे से ग्रीसिंग करेगा, मसाज करेगा।
उनके अंदर जो मिर्च मसाले खाने से, गरम मसाले खाने से, तला भुना खाने से जो तुम्हारी आंतों में खुश्की आ गई है, जो तुम्हारी आंतों में दर्द होता है, जख्म हो गए हैं, उन सबको ये इन्हें हील करेगा, ये हीलिंग देगा। एक ये रेमेडी है एक प्रकार से। और नीचे चलो, जिन लोगों को गैस की प्रॉब्लम चलता है, होता है, पेट फूलता है, उनको भी ये वरदान है। और नीचे चले, इसके नीचे जब आप जाते हैं तो आता है आपका यौनांग चक्र से जुड़ा हुआ। यौनांग चक्र से जुड़ा हुआ जिन महिलाओं को सफ़ेद पानी की शिकायत अब पुरुषों के लिए भी है, स्वप्न दोष होता है, लिंग में तनाव नहीं आता है, सोते हो तो रात में खड़ा ही नहीं होता, एकदम से जो है मुरझाया हुआ पड़ा रहता है, गुड़मुड़ी होकर के कुंडली की तरह, क्वाइलिंग की तरह। ऐसे लोगों के लिए बेहतर वरदान है। और जो लोग तूफानी चूर्ण नहीं खरीद पा रहे हैं अपनी गरीबी के कारण, अपने लालच के कारण या अपने अविश्वास के कारण, उन्हें लगता है कि गुरु जी कहीं हमारे पैसे की बेईमानी ना कर लें, ऐसे लोगों के लिए यह स्पेशली वरदान है। आप इस चूर्ण, इस दलिया का इस्तेमाल करें। अगर आप हमारा चूर्ण तूफानी जोश के लिए जो तूफानी चूर्ण है, जिसके बारे में बहुत अच्छे प्रभाव, बहुत अच्छे परिणाम आए हैं, तो इस दलिया के लिए आप खाएंगे तो इस दलिया को खाने से महिलाओं को, पुरुषों को जो पेशाब से जुड़ी हुई शिकायतें हैं, जिनके स्पर्म काउंटिंग नहीं हो पा रहे, इंक्रीज नहीं हो पा रहे हैं, जिन महिलाओं के अंडाणु नहीं बन पा रहे हैं, एक और फायदे का यह दलिया है। जिन महिलाओं को, लड़कियों को, बच्चों को, जो महिलाएं हैं, जब बच्चे पैदा होते हैं उनके, तो उसके बाद बहुत सी महिलाओं को किसी भी कारण से उनके छातियों में दूध नहीं निकलता है, माने बच्चे को वो स्तनपान नहीं करा पाते हैं, कम बनता है। ऐसा ये दलिया खाओ और अपनी और अपने बच्चे की सेहत बनाओ। निश्चित रूप से नोट करें, फार्मूला मैंने लिख के रखा है अपनी कॉपी पे। दलिया 50 ग्राम गेहूं का दलिया, ओके, और 500 ग्राम दूध मैं आपके लिए, चाहे तो इसमें गुड़ डाल लो, चाहे तो मिश्री डाल लो, चीनी मत डालना। ये भी 50 से 70 ग्राम। छोटी इलायची 2 ग्राम, दालचीनी 1 ग्राम पाउडर के रूप में, जावित्री पाउडर 1 ग्राम, किशमिश 25 ग्राम और मखाने 20 ग्राम और भीमसेनी कपूर 1 से 2 रत्ती। आप 10-20 ग्राम भीमसेनी कपूर ले आओ, बड़ा जोरदार, बड़ा मस्त है ये। 1 रत्ती अर्थात एक चावल के दाने के बराबर पाउडर करके आपको जब यह दलिया बन जाए तब उसमें मिला देना है और उसको ढक देना है ताकि उसकी स्मेल आउट ना हो, वो एब्जॉर्ब कर जाए दलिया। आप इसको बनाइए इस तरह से। हाँ, अगर किसी के पास आधा किलो दूध नहीं है, हमारा कोई गरीब भाई बंधु है, तो उसके लिए 250 ग्राम दूध में काम चल जाएगा। अब करना क्या है, ये सब चीज़ें आप पानी में उबालिए, अगर जिनके पास दूध की कमी है तो। और उसको पानी में उबालने के बाद एक गिलास या आधा गिलास दूध को जब बन जाए, थाली सामने आए, तो उसमें मिला करके आप दूध को मिक्स करके खा सकते हैं। बड़ा मज़ेदार है, बच्चे भी खा सकते हैं, जवान स्त्री पुरुष खा सकते हैं, कमज़ोर खा सकते हैं और बूढ़े आदमी औरत भी खाएं। अगर ठंडक से दूर रखना है, ठंडक को दूर रखना है, इसको शक्तिवर्धक दलिया कहते हैं। और हमें कमेंट्स करो, मेरे व्हाट्सएप पे आप लिख के भेजो, आप बताओ कैसा फील कर रहे हो, ठीक है। लेकिन खाना सुबह के समय में, ये ध्यान रखना, ये सुबह का नाश्ता है। रात में खाओगे तो रात भर गर्मी रहेगी शरीर में बनी हुई। रात में जिन्हें ठंड ज़्यादा लगता है वो रात में खाएं। और अगर लिंग में तनाव बढ़ गया तो फिर मत कहना बाबा जी ये तुमने क्या कराया। औरत वाले ही रात में खाएं जिनके पास औरत की सुविधा हो, नहीं तो कुछ उल्टा पुल्टा अपराध कर बैठेंगे या हस्तमैथुन कर बैठेंगे। ओम शांति। इस वीडियो को अधिक से अधिक आप आगे बढ़ाइए ताकि आयुर्वेद का प्रचार प्रसार हो और लोगों का कल्याण हो। ओम शांति।